हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे अपनी calligraphy जर्नी की शुरुआत। तो कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो हमें हर टाइप की calligraphy में पहले सीखनी पड़ती हैं। चाहे हमारी इच्छा हो कि हम फॉक्स calligraphy करना चाहते हैं या फिर हम पेन calligraphy करना चाहते हैं या Brushpen calligraphy या फिर किसी और टाइप की calligraphy. सबसे पहले हमें कुछ बेसिक्स सीखने पड़ते हैं जिन्हें हम बेसिक drills भी कहते हैं। तो आइए लेट्स स्टार्ट। तो पहले कुछ आपको बेसिक्स सीखने होते हैं और उसमें सबसे पहले आ जाता है कि आपको होल्ड कैसे करना है अपने पेन या पेंसिल को। तो सही तरीका होल्ड करने का तो ये है जिसमें आप मिडिल फिंगर और थंब को यूज़ करके इस तरह से पेंसिल को या पेन को होल्ड करते हैं। लेकिन कई लोग इस चीज़ से बड़े कंफर्टेबल होते हैं। बचपन से हम जब राइटिंग कर रहे करते हैं तो इस तरह से बड़े ही लोग इस तरह से लिखते हैं, विच इज़ ऑल्सो करेक्ट। जो आपको कंफर्टेबल हो, मुझे लगता है कि वही स्टैंड या वही पोस्ट पोजीशन हमें यूज़ करनी चाहिए। तो आ, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी कि calligraphy में कुछ बेसिक drills होते हैं जो हर तरह की calligraphy में आपको काम आएंगे। तो जब भी आप calligraphy स्टार्ट करने वाले हों या रीस्टार्ट करने वाले हों, मान लो कुछ आपने किसी रीज़न से गैप लिया है और आपको फिर से calligraphy को रीस्टार्ट करना है, तो अगर आप ये बेसिक चीज़ें, बेसिक drills से शुरुआत करेंगे तो it will be very easy for you. आपको फ्लो में आने के लिए, लूप में आने के लिए आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट ड्रिल से, जिसमें सिंपली आपको सर्कुलर मोशन में ऐसे टर्न्स लेने हैं, एक सिंगल लाइन में या टू लाइंस में ले लीजिए, it's your choice, but the thing is कि आपने ये चीज़ को बिल्कुल स्टेबल रखना है। अगर आप एक लाइन में ये कर रहे हो तो वो एक लाइन में ही रहना चाहिए, वो आगे पीछे ऊपर नीचे नहीं जाना चाहिए। तो ये जस्ट सिंपली क्लॉकवाइज टर्न्स हमने इसमें किए हैं। तो ये है आपका पहला ड्रिल। सेकंड जो ड्रिल है उसमें आपको एंटी क्लॉकवाइज चलना है। तो यहाँ से शुरू कर लीजिए, anti clockwise, anti clockwise, single line में एंटी क्लॉकवाइज चलते रहिए। ये जो drills हैं ये आपके रिफ्लेक्सेस को और ज़्यादा इम्प्रूव करते हैं। रिफ्लेक्सेस क्या होते हैं? हम जो लर्निंग करते हैं किसी भी चीज़ की, कुछ रिफ्लेक्सेस होते हैं जो बाय बर्थ हमारे अंदर होते हैं, कुछ होते हैं जो हम चीज़ें जब सीखते हैं तो वो रिफ्लेक्सेस हमारे बन जाते हैं। रिफ्लेक्स का मतलब है कि जो चीज़ हम रिपीटेडली करते हैं उस पैटर्न को हमारा ब्रेन याद रखता है और नेक्स्ट टाइम जब स्टिमुलस मिलता है तो अगेन वो चीज़ ऑटोमेटिकली हमारे अंदर से निकलती है, क्योंकि हमारा ब्रेन जो है वो मेमोराइज कर लेता है। चलिए अब नेक्स्ट हम नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज पर चलते हैं। इसमें आपको क्या करना है, इसमें आप शुरुआत तो आपको सिंपल सर्कल से करनी है, छोटे-छोटे सर्कल से करनी है और बढ़ते बढ़ते एक लाइन, और फिर उससे भी बड़ा, मतलब आपको साइज़ बढ़ाते जाना है, क्लॉकवाइज टर्न्स ही लेने हैं और साइज़ को इंक्रीज करते जाना है। ये देखो मैं दो लाइंस तक पहुँच चुकी हूँ और ये मैं थ्री लाइंस तक आ गई हूँ। ये चीज़ आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आपको calligraphy में हेल्प मिलेगी। इवन नॉर्मल handwriting भी अगर आपको इम्प्रूव करनी हो तो यही एक्सरसाइजेज आपको बहुत बहुत हेल्प करेंगी। तो ये हम जा रहे थे छोटे से बड़े की तरफ, मतलब कह लो असेंडिंग हम जा रहे थे। अब हम बड़े से छोटे की तरफ जाएंगे, मतलब डिसेंड करेंगे। तो शुरुआत हम कितने थ्री लाइन से कर रहे हैं यहाँ पे। ये लाइंस आप थ्री फोर फाइव जितनी मर्जी ले सकते हो। तो ये थ्री लाइंस में मैंने स्टार्ट किया और अब मैं इसको डिक्रीज करती जाऊंगी और आगे भी बढ़ती जाऊंगी। तो अब मैं टू लाइंस तक आ गई हूँ। सो दिस इज इट। ये हो गया हमारा नंबर फोर, जिसमें हमने साइज को डिसेंड किया है, डिक्रीज किया है, राइट। और नंबर फाइव, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको लूप्स बनाने हैं, जो इन्फिनिटी लूप होता है ना, ये वाला, ये देखो, ये बनाना है आपको, राइट। तो ये आपको थोड़ा सा फास्ट बनाना है और ये ध्यान रखना है कि इसका साइज कांस्टेंट रहे। अगर मैं ये टू लाइंस में बना रही हूँ तो टू लाइन से ये बाहर ना जाए। इसी को आप वन लाइन में भी प्रैक्टिस कर सकते हो, छोटा सा, छोटे से एरिया में, इस तरह। और इसी को हम, इसको हमने कैसे बनाया था, इस तरह से, ठीक है, दिस वे। मतलब हम पहले राइट टू लेफ्ट गए थे इस तरह, और फिर हमारा टर्न हमने ऐसे इस तरह से किया था हमने। ये ये था हमारा पैटर्न ऑफ वर्क। अब हम इसको उल्टा लेके चलेंगे। उल्टा लेके कैसे चलेंगे, हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से, ठीक है, इस तरह से ऑपोजिट, मतलब मेरा डायरेक्शन पहले नीचे की तरफ जाएगा, फिर ऊपर, देन अगेन नीचे, देन इस तरह। कंसिस्टेंसी बना के रखनी है, साइज का ध्यान रखना है और स्पीड को इंक्रीज करना है। डेली प्रैक्टिस अगर आप ये करते हो तो नो डाउट आपकी handwriting में, और अगर आप calligraphy करते हो या करना चाहते हो तो उसमें आपको बहुत बहुत हेल्प मिलेगी। तो ये हम छोटे इसमें भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, सिंगल लाइन में। ये देखो, और बड़ा भी कर सकते हैं आप, थ्री या फोर लाइंस भी यूज़ कर सकते हो इसमें, राइट। तो इसमें हमने क्या पैटर्न फॉलो किया था? ये पैटर्न। स्टार्ट हमने डाउनवर्ड से किया और फिर हम इस तरह से हमने लूप बनाया। तो ये सिक्स पैटर्न्स दोबारा से मैं रिपीट करूँगी। ये सिक्स पैटर्न्स देख लो। एक हमने पहले क्लॉकवाइज हमने जस्ट सिंपल सर्कल्स बनाए, फिर एंटी क्लॉकवाइज चले हम पीछे से इधर, उसके बाद हमने असेंडिंग लूप बनाया, फिर हमने डिसेंडिंग लूप बनाया और फिर ये इन्फिनिटी लूप को हमने दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस में इसको करके क्लॉकवाइज भी और एंटी क्लॉकवाइज भी, लेफ्ट और राइट का ध्यान रखते हुए, तो हमने उस तरह से इसको किया। तो I hope this will be the beginning of your journey for a good handwriting as well as calligraphy. इसको आप पेंसिल के साथ साथ pen, pilot pen, sketch pen, किसी भी तरह के पेन से आप इसको आ, कर सकते हैं। उससे आपकी इम्प्रूव होगी, जो भी आप सीखना चाहते हो वो चीज़ आपकी इम्प्रूव हो जाएगी। जैसे अगर आप handwriting अगर आपका टारगेट है तो आप इसको इंक पेन से या बॉल पेन से या पायलट पेन, जो भी आपको कंफर्टेबल हो या जिसमें भी आपको इम्प्रूवमेंट करनी है, आप उसको यूज़ करके ये drills कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, बहुत जल्द मैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर से हाजिर होंगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Please don't forget to like this video, subscribe to my channel and share it with your friends also. Bye for now. Thank you.